तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP police कांस्टेबल 2023 28 अगस्त 3rd shift का एग्जाम एनालिसिस, जिसकी टाइमिंग है साढ़े चार से साढ़े छः। आज के जो प्रश्न है वो हमें राजीव तिवारी जी ने भेजे हैं, काफ़ी समय से Success Junction के साथ में जुड़े हुए हैं। तो आगे भी आप, आपका भी आगे किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आपसे निवेदन है कि आप भी अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three इस नंबर पर जरूर से जरूर सेंड कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखना। लास्ट में हम आपको आज के टॉप फाइव स्कोर, साथ ही साथ में इस शिफ्ट का कट ऑफ कितना जा सकता है वो आपको बताने वाले हैं। साथ ही साथ में रीजनिंग के बहुत सारे प्रश्न, यहाँ तक कि कथन और कार्यवाही वाला प्रश्न भी एग्जैक्ट वही प्रश्न हमको मिल गया है और मैथ में क्या परिवर्तन आया है वो सब के बारे में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भाई लाइक जरूर कर देना, बार बार नहीं कहेंगे। चलिए सबसे पहले देखते हैं जीके, जीएस और साइंस में आज क्या प्रश्न देखने को मिले हैं। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, प्रथम नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? तो 1901 में। सही आंसर आपका 1901 हो जाएगा। 1901 में प्रथम नोबेल पुरस्कार दिया गया था। देखिए तो नोबेल पुरस्कार पहली बार 1901 में दिए गए थे। भौतिकी, रसायन विज्ञान, शरीर क्रिया विज्ञान या चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में योगदान करने के लिए, मानव जाति को बड़ा लाभ पहुंचाने के लिए ये जो है पुरस्कार दिया जाता है। इस क्षेत्र में जितने भी लोग यहाँ पर कार्य करते हैं उन्हें यह पुरस्कार दिया जाता है। 1901 में पहली बार किसे दिया गया था? तो पहला पुरस्कार विलियम एन रोंटजन जो हैं इनको दिया गया था। एक्सरे की खोज के लिए इनको यह पुरस्कार दिया गया था। 1901 में पहला पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, उम्मीद करते हैं सारी चीजें समझ में आ रही होंगी। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या पूछा है। अगला प्रश्न देखिए, नृत्य से एक प्रश्न आज पूछा गया है, एक प्रश्न नदी से पूछा गया है। स्टैटिक जी के अच्छे से पढ़ करके जाइए। तो जाट जाटिन कहाँ का लोक नृत्य है? तो बिहार का लोक नृत्य है जाट जाटिन। और अपनी लोक नृत्य वाली वीडियो में हमें जो है हमने इस नृत्य को कवर किया है, तो वो भी आपको देख करके जाना है लोक नृत्य वाली वीडियो। ठीक है, देखिए जाट जाटिन बिहार का लोक कला एवं लोक नृत्य है। इसमें दो नाचने की टोली होती है जो नाच गान करके, नोक झोंक करके, मन मान मनोबल करके सुखी दाम्पत्य जीवन की कामना करते हैं। ठीक है, अब यहाँ से घुमा करके प्रश्न कैसे पूछा जा सकता है कि सुखी दाम्पत्य जीवन की कामना कौन से नृत्य में की जाती है? तो जाट जाटिन जो बिहार का नृत्य है उसमें सुखी दाम्पत्य जीवन की कामना की जाती है। बस इतना ही घुमाते हैं, ठीक है ना। नृत्य तो पूछ रहे हैं लेकिन थोड़ा सा घुमा फिरा करके आपसे पूछेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या पूछा गया है। अगला है, चेनाब किसकी सहायक नदी है? तो चेनाब आपको पता है सिंधु नदी की सहायक नदी है चेनाब नदी। ठीक है, तो चलिए चेनाब नदी के बारे में आपको कुछ जानकारी दे देते हैं। देखिए नदियों से भी प्रश्न बन रहे हैं और नदियों वाली वीडियो देख करके जाना, हमने काफ़ी टाइम पहले ही reverse by success junction search करना, आपको मिल जाएगी वीडियो। देखिए तो चिनाब नदी सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। इसकी कुल लंबाई 605 मील यानी कि 974 किलोमीटर है और यह सिंचाई नहरों को भी पोषित करती है। चिनाब सतलुज नदी में जाकर के मिल जाती है। ठीक है, तो याद रखना चिनाब जो है वो सतलुज नदी में जाकर के मिल जाती है और सिंधु नदी की जो है सहायक नदी है चिनाब, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, यानी कि अब ये भारत के जो केंद्र है वहाँ से प्रश्न पूछने लगे हैं। कल भी यहाँ से प्रश्न आया था, आज भी पूछा है। तो कानपुर में अंतर्राष्ट्रीय दलहन अनुसंधान केंद्र है, ठीक है। कल हमने आपको बताया था ये दलहन अनुसंधान केंद्र वाला, कल ही हमने आपको बताया था, इसको पढ़ करके जाना। कल हमने आपको ये बताया था दुग्ध डेयरी अनुसंधान केंद्र है करनाल में, उसको देख करके जाना। और देखिए हमारे मतलब कि एक तरह से कह सकते हैं मन में प्रश्न उठ जाता भाई ये प्रश्न आगे बन सकता है, तो आज जो है कानपुर वाला प्रश्न पूछ लिया गया है। देखिए तो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, ठीक है, कानपुर उत्तर प्रदेश में एक सरकारी संस्थान है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर के द्वारा बुनियादी रणनीति और व्यावहारिक अनुसंधान करने के लिए की गई थी, ठीक है। और दलहनी फसलें कौन कौन सी हैं आपको पता है, अरहर हो गया, मटर हो गया, चना हो गया, ये सारी दलहनी फसलें होती हैं और इनके अनुसंधान के लिए कानपुर में अंतर्राष्ट्रीय मतलब भारतीय जो है दलहन अनुसंधान केंद्र खोला गया, ठीक है। अब आपको यहाँ पर बताना है चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, तो पता है आपको कटक में चावल अनुसंधान केंद्र है। ये सब आपको पढ़ करके जाना है, आगे ये प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न है बुकर पुरस्कार 2023 किस देश को नागरिक को दिया गया है, ठीक है। ये हमने पुरस्कार वाली वीडियो में कवर कराया था। तो बुल्गारिया के नागरिक हैं उनको ये दिया गया है। अब वो नागरिक कौन है आइए बता देते हैं कि कौन से नागरिक हैं जिनको बुकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए तो वर्ष 2023 के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार पाने वाले जॉर्जी, अब ये बड़ा सा नाम दिया, ठीक है, प्रथम बुल्गारियाई लेखक बन गए हैं। उन्होंने यह पुरस्कार टाइम शेल्टर के लिए दिया गया है, जिसका अंग्रेजी अनुवाद एंजेला रॉडेल ने किया था, ठीक है। हमने आपको यह भी बताया था कि बुकर पुरस्कार उन्हीं किताबों को दिया जाता है जिनका अंग्रेजी में अनुवाद हुआ होता है, ठीक है। इससे पहले भारतीय को दिया गया था, अब वो कौन से भारतीय, अंतर्राष्ट्रीय वाला है, ठीक है। एक सेहान करुणातिलका श्रीलंका वाला जो दिया गया है वो अलग है, ये आपका अंतर्राष्ट्रीय वाला है। तो अंतर्राष्ट्रीय वाली इस बार बुल्गारिया के नागरिक को दिया गया, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अपनी अपनी बीमारी ये किसकी पुस्तक है, हम आपसे पहले भी कह रहे थे। अब आपका जो एमपी के जो महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है उनके प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो हरिशंकर परसाई की किताब है अपनी अपनी बीमारी, ठीक है। देखिए अपनी अपनी बीमारी हरिशंकर परसाई के 21 व्यंग लेखों का संग्रह है। 21 व्यंग लेखों को एक साथ में कंपाइल करके ये पुस्तक बनाई गई है अपनी अपनी बीमारी। कल हम MP जीके का महत्वपूर्ण टॉपिक, MP जीके का महत्वपूर्ण टॉपिक जो है आपका एमपी के महत्वपूर्ण व्यक्तित्व एवं लेखक, इनकी वीडियो कल हम लेकर के आने वाले हैं। सुबह सुबह आपको ये वीडियो मिल जाएगी, लगभग सात बजे से पहले पहले मिल जाएगी, जिससे कि फर्स्ट शिफ्ट वाले भी उस वीडियो को देख करके जा सकें, ठीक है। अगला देखिए 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पर्यावरण के लिए कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो पर्यावरण में उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को champion of the earth award दिया गया था। और ये पुरस्कार वाली वीडियो में हमने आपको कराया था, अगर आपको ध्यान हो तो, अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो हमने आपको बताया था चैंपियन ऑफ the earth माननीय मोदी जी को दिया गया था और इस बार किसे दिया गया है वो भी हमने उस वीडियो में बताया, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं।
पर्यावरण के क्षेत्र में ऐतिहासिक कदम उठाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने यानी यूएन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चैंपियन ऑफ the earth के खिताब से सम्मानित किया। राजधानी दिल्ली में हुए कार्यक्रम में यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस सम्मान से सम्मानित किया था। ठीक है, तो जो भी हम वीडियो बना रहे हैं वहां से प्रश्न लगातार आ रहे हैं, तो उन वीडियो को सारे को आपको देख करके जाना है। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वीराज चौहान किस देश के सीएम है? अब यहाँ पर क्या हो गया, देखिए यहाँ पर लोगों के साथ में गेम हो गया। इन लोगों ने क्या किया, ये ये पढ़ लिया कि पृथ्वीराज चौहान, अब चौहान सोचा शिवराज सिंह चौहान अपने वर्तमान में जो है सीएम है, ठीक है, तो पृथ्वीराज चौहान इनके भैया भैया होंगे, तो पहले मध्य प्रदेश के सीएम रहे होंगे, और यहाँ पर लोगों ने मध्य प्रदेश आंसर ठोक दिया है। ठीक है, लेकिन मध्य प्रदेश नहीं है इसका आंसर, महाराष्ट्र के पूर्व सीएम है पृथ्वीराज चौहान। चौहान अलग होते हैं, चौहान दिया गया। ठीक है, तो पृथ्वीराज चौहान आपके महाराष्ट्र के जो है सत्रहवें सीएम थे। देखिए पृथ्वीराज चौहान जन्म इनका सत्रह मार्च उन्नीस सौ छियालीस को, एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो पश्चिमी भारत के राज्य महाराष्ट्र के सत्रहवें मुख्यमंत्री थे। ठीक है ना, तो सत्रहवें मुख्यमंत्री थे पृथ्वीराज चौहान। मुख्यमंत्रियों से भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसीलिए जो हमने एक वीडियो बनाई है अपनी, पता नहीं ध्यान नहीं आ रहा, उसमें दिया हुआ है सीएम जो नए बने हैं उनको हमने उसमें कवर किया। सीएम और राजधानी आप सर्च कर लेना, CM and capital of India by Success Junction, तो मिल जाएगी। वहां से दो तीन दो तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं। ठीक है, राजधानी कभी कभी पूछ लेते हैं, कभी कभी सीएम पूछ लेते हैं। लोक नृत्य वाली वीडियो में ही कवर कराया है, लोक नृत्य, सीएम और राजधानी, ये तीनों एक साथ में किया है। ठीक है, तो वो देख लेना। अगला है माखनलाल चतुर्वेदी की पत्रिका कौन सी है? तो कर्मवीर पत्रिका माखनलाल चतुर्वेदी की है। ठीक है, और कौन कौन सी पत्रिकाएं इन्होंने लिखी हैं वो हम आगे देख लेते हैं। देखिए तो प्रभा, कर्मवीर और प्रताप का संपादन इन्होंने किया है। देश की आज़ादी के लिए लड़ाई भी लड़ी और कई बार जेल गए। 1913 में प्रभा पत्रिका का संपादन इनके द्वारा किया गया था, ये आपको याद रखना है। ये तीनों पत्रिकाएं जो है माखनलाल चतुर्वेदी जी की पत्रिकाएं हैं। अब आपको ये बताना है कि माखनलाल चतुर्वेदी जो आपका विश्व जो विद्यालय है वो किस शहर में स्थित है। कंप्यूटर वाला विद्यालय है ना माखनलाल चतुर्वेदी का, चतुर्वेदी के नाम से जो है आपका, वो कौन से शहर में या फिर कौन से आपका जिले में स्थित है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। लगभग सभी को ही पता होगा। ठीक है, चलिए, औद्योगिक कारखाने से निकलने वाले पदार्थ से कैसा प्रदूषण होता है? तो औद्योगिक कारखाने से जो पदार्थ निकलता है, पदार्थ की बात की कि धुएं की बात नहीं की गई, जो पदार्थ निकलता है वो जाकर के नदियों में मिल जाता है और जल प्रदूषण का यह कारक बनता है। ठीक है, तो पर्यावरण से भी अच्छे खासे प्रश्न बन रहे हैं। देखिए, औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थों के जल में मिलने से उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, क्लोराइड, नाइट्रेट, सल्फेट आदि की मात्रा जो है वृद्धि हो जाती है। कल कारखानों से निकलने वाले अवशिष्ट द्रव नदियों में डाले जाने के कारण देश की अधिकांश नदियों का जल जो है वो प्रदूषित हो रहा है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए अगला है, अब ये थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजन वाला प्रश्न था, अगर ऑप्शन सही होता तो समझ में आ जाता, ऑप्शन दिया गया था तो ऑप्शन का हमें पता नहीं चल पाया। जब महिला गर्भवती होती है तो उसका वजन कितना बढ़ जाता है? तो 12 किलो से लेकर के 16 किलो तक जो है वजन बढ़ जाता है। जब एकदम मतलब लास्ट टाइम जब आता है तो 16 किलो तक वजन जो है महिला का बढ़ जाता है। देखिए प्रेगनेंसी के पहले ही दिन से महिलाओं का वजन बढ़ा हुआ होता है, उनका गर्भावस्था के दौरान 16 किलो तक वजन बढ़ सकता है। वहीं जो महिलाएं हेल्दी हैं उनका इस दौरान 12 किलो तक वजन बढ़ने की संभावना रहती है। यानी कि अगर एवरेज एवरेज की बात करते हैं तो 12 किलो से लेकर के 16 किलो तक उनका वजन बढ़ता है। ठीक है, तो ये आपको देखना था कि ये आपके ऑप्शन में था या नहीं था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाइड्रा को किस वर्ग में रखा, जंतु जगत से प्रश्न आया है, हाइड्रा को किस वर्ग में रखा जाता है? तो हाइड्रा को निडेरिया वर्ग में रखा गया है। देखिए जलव्याल या फिर हाइड्रा कहते हैं, निडेरिया संघ का जंतु है। इस जलीय जंतु का आकार कुछ मिलीमीटर का होता है तथा इनके अध्ययन के लिए सूक्ष्मदर्शी जो यंत्र होते हैं उनकी आवश्यकता पड़ती है। हाइड्रा जिसे हम जलव्याल कहते हैं, इसे निडेरिया ग्रुप में रखा गया है। तो यहाँ से ही प्रश्न बन रहे हैं, पादप जगत से ही प्रश्न बन रहे हैं और जंतु जगत से भी प्रश्न बन रहे हैं। तो पादप जगत की वीडियो तो बना चुके हैं, एक बार आप सर्च कर लेना पादप जगत बाई Success Junction, उसको आप देख करके जाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए वीडियो के बारे में बताने की आवश्यकता पड़ती है, कुछ लोग कमेंट करते हैं सर वीडियो के बारे में मत बताया करो, वीडियो बनाई नहीं। अरे भाई वीडियो नहीं बताएंगे तो लोगों को कैसे पता चलेगा कि ये भी इस पर टॉपिक पर वीडियो बन चुकी है, तभी तो जाकर के देखेंगे, तभी तो फायदा मिलेगा अगले किसी भी शिफ्ट में उनको। अब जैसे हमने आपको संघ वाली वीडियो कराई थी, संगठन वाली, संगठन वाली जो है अंतर्राष्ट्रीय संगठन, उसके बारे में हमने बताया था, तभी तो लोग पढ़ के गए। और जो राजीव तिवारी जी हैं, इन्होंने बताया सर चार क्वेश्चन तक का फायदा हुआ है आपके उस वीडियो को देख करके, ठीक है ना। तो तीन चार तीन चार क्वेश्चन का फायदा हर किसी को हो जाता है, इसलिए हम बीच बीच में वीडियो बताते रहते हैं कि इस टॉपिक पर वीडियो बन चुकी है, इस टॉपिक पर वीडियो बन चुकी है, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना, बताना भी जरूरी होता है भाई, ठीक है, नहीं तो लोगों को पता नहीं चलेगा। देखिए आवृत्ति का मात्रक क्या होता है, सुबह मात्रक वाली वीडियो बनाई है। आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज होता है, तो उस वीडियो का पहला प्रश्न ही यही था कि आवृत्ति का मात्रक क्या होता है। देखिए आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज होता है, जिसे साइकिल प्रति सेकंड से हम दर्शाते हैं। एक कंपन पूरा करने में जितना समय लगता है उसे हम आवर्तकाल कहते हैं। हमने आपको बताया था जो पेंडुलम वाली घड़ियाँ हुआ करती थी, तो पेंडुलम को यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाने में और यहाँ से वापस आने में जितना समय लगता है उसे हम आवर्तकाल कहते हैं। आज का पहला ही प्रश्न जो है यही था, जो सुबह वाली हमने वीडियो बनाई थी मात्रक और सदिश एवं अदिश राशियों वाली, ठीक है, उसको भी आप देख करके जाना। चलिए आप सीधे चलते हैं मैथ की ओर, देखते हैं मैथ में आज आपको क्या क्या परिवर्तन देखने को मिला है। देखिए मैथ के कुछ प्रश्न हमको यहाँ पर मिल गए हैं, तिवारी जी ने हमारे पास भेज दिए हैं, तो चलिए देख लेते हैं। A ratio B four ratio five, B ratio C five ratio four, तो बी ए से कितना बड़ा था, ये आपका रेशियो में ही पूछा गया था कि बी ए से कितना बड़ा होगा, तो ए बी सी का मान आपको निकाल लेना है, ठीक है ना, रेशियो वाले मेथड से। उसके बाद आपको बताना है कि बी ए से कितना बड़ा है, ठीक है, तो आप बता देना अगर कमेंट बॉक्स में अगर आपका आंसर निकला है तो। अगला जो है एच सी एफ से पूछा गया था, एच सी एफ फाइंड करने के लिए nine X Y three Y three Z इस और पंद्रह एक्स वाई जेड, इसका एच सी एफ आपको निकालना था, ठीक है। तो यानी कि आपसे महत्तम समापवर्तक पूछा गया था इस समीकरण का, समीकरण नहीं कह सकते हैं आप, कह सकते हैं कि इन नंबरों का आपसे एच सी एफ पूछा गया था, ठीक है। चलिए प्रायिकता की बात करते हैं। प्रायिकता में भाई ये तो प्रश्न बार बार रिपीट हो रहा है, बावन ताश की गड्डी को अच्छे से फेंटा जाता है तो दो बादशाह निकलने की प्रायिकता बतानी थी आपको, ठीक है। जो भी आंसर आपको आ रहा हो सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। चलिए राम कोई सामान, देखिए भाई प्रॉफिट लॉस का, राम कोई सामान सात हज़ार रुपये में खरीद कर लाता है, तीन हज़ार उस पर अतिरिक्त व्यय करता है तथा नौ हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच देता है, तो उसे लाभ हुआ या हानि हुई, कितने प्रतिशत लाभ कितना प्रतिशत हानि हुई, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। यही प्रश्न आपके आया आया था, आज यही पूछा गया था, ठीक है। चलिए एक और प्रश्न था, कोई राशि आपको दी गई थी मतलब कुछ आपको अमाउंट दिया गया था, उसको सत्रह अनुपात तेरह के अनुपात में ए और बी के बीच में बांटना था। अब कोई भी राशि दी गई होगी वो सत्रह और तेरह का कुछ आपका जो है एलसीएम निकाल करके कोई राशि दी गई होगी, उसको आपको सत्रह और तेरह के अनुपात में ए और बी में बांटना था, ठीक है। ये प्रश्न था। बाकी वृत्त में बता रहे हैं कि एडवांस से दो प्रश्न आए थे, एक आपका वृत्त का और एक आपका त्रिभुज का आया था, ठीक है। तो वृत्त में आपसे कोण पूछा गया था। उसके बाद टाइम एंड डिस्टेंस से तीन प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, दो प्रश्न आपके ट्रेन वाले भी मिले हैं आज। उसके बाद बॉडमास के चार से पाँच प्रश्न हैं। भाई सिंप्लीफिकेशन नंबर सिस्टम से काफ़ी प्रश्न आ रहे हैं, आपसे कैलकुलेशन पूछ रहा है। तिवारी जी, राजीव तिवारी जी के लिए बता रहे थे कि इनका टाइम कम पड़ गया था सॉल्व करने में, ठीक है ना, इस वजह से इनके नंबर थोड़े से कम रह गए हैं। तो इसका मतलब कैलकुलेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए। कैलकुलेशन के लिए हमने जो है दो ऐप्स अपने जो हमारा Success Junction Live करके चैनल है उसमें हमने दो ऐप्स डाले हुए हैं कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। तो उसको जाकर के इंस्टॉल कर लेना। अगर आप दस दस मिनट भी देते रहेंगे, दो दिन भी आप दस दस मिनट दे देंगे तो आपकी कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगी, ठीक है। तो कैलकुलेशन वाले ऐप देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है जो है Telegram की, उससे जाकर के डाउनलोड कर लेना, ठीक है। बॉडमास चार एल्जेब्रा के दो प्रश्न हैं, ठीक है, करणी और घातांक के भी एक प्रश्न है। एलसीएम एचसीएफ के दो से तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जिनमें एक तो हमने आपको बता दिया और एक आपका भिन्न का एलसीएम एचसीएफ निकालने के लिए पूछा गया था, ठीक है। उसके बाद परसेंटेज की बात करते हैं तो चार से पाँच प्रश्न आपके परसेंटेज के भी देखने को मिल रहे हैं, तो परसेंटेज को आप अच्छे से पढ़ करके जाना, यही मेन कैलकुलेशन आपका करवाता है, ठीक है। उसके बाद में सीआई से बात करते हैं तो एक भी प्रश्न आपका सीआई का नहीं पूछा, लेकिन भाई सिंपल इंटरेस्ट से चार प्रश्न आपके साधारण ब्याज के पूछे गए हैं, ठीक है। तो साधारण ब्याज को अच्छे से करके जाना, हालांकि सिंपल ही पूछे जा रहे हैं, ज़्यादा कठिन नहीं पूछे जा रहे हैं। चलिए प्रॉफिट लॉस की बात कर लेते हैं तो तीन से चार प्रश्न आपके प्रॉफिट लॉस के पूछे हैं, जिनमें से एक प्रश्न हमने आपको ऊपर बता दिया, ठीक है। उसके बाद मिक्सचर और एलिगेशन के तीन प्रश्न आज पूछे गए हैं, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन के सिंप्लीफिकेशन बता रहे हैं, चार से पांच प्रश्न सिंप्लीफिकेशन के आपके पूछे जा रहे हैं, तो थोड़ा प्रैक्टिस करके जाना कैलकुलेशन की। उसके बाद में एज और जो आपका, हाँ ये बताना भूल गए, सिंप्लीफिकेशन में जो प्रश्न बन रहे हैं वो ऐसे सड़सठ का गुणन फंड जो आपका गुणन गुणा करवा रहे हैं, इकतीस का गुणा करवा रहे हैं, सैंतीस का गुणा करवा रहे हैं, मतलब ऐसी संख्याओं का गुणा करवा रहे हैं जिनका गुणा और भाग करने में आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, तो इसके लिए आपको कैलकुलेशन करना जरूरी होगा, ठीक है। कैलकुलेशन अपनी तेज करनी पड़ेगी। उसके बाद में एज से दो प्रश्न हैं, मेंसुरेशन के दो प्रश्न पूछे गए हैं, एवरेज का एक प्रश्न है और रेशियो से दो से तीन प्रश्न आए हैं, जिसमें से पहला रेशियो वाला प्रश्न ऊपर था वो हमने आपको बता दिया, ठीक है। बाकी मिश्रानुपात, घनानुपात, ये सब जो है इनको भी आप देख करके जाइए, यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। चलिए रीजनिंग की बात करते हैं। देखिए रीजनिंग में सबसे पहला प्रश्न आज हमको मिल गया कथन और निष्कर्ष का, ठीक है। देखिए प्रश्न क्या था, एक विद्यालय में भोजन बनता है जिसे खाने के बाद बच्चे बीमार हो जाते हैं, तो फिर क्या होता है, तो विद्यालय के द्वारा क्या कार्रवाई की जानी चाहिए, तो कार्रवाई वाला प्रश्न मिल गया है। देखिए देखिए पहला ऑप्शन दिया था भोजन बांटना बंद कर देना चाहिए, दूसरा भोजन के गुणवत्ता में सुधार करना चाहिए। तो, तो इसका आंसर क्या हो सकता है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, इसमें से आपको सही बताना था, ठीक है, सही गलत नहीं सही बताना था कि पाँच सौ सत्तर, एक सौ सत्तर, दो सौ सत्तर और एक सौ उनहत्तर में सही संख्या कौन सी है, अलग संख्या कौन सी है, तो ये आपका एक सौ उनहत्तर जो है वो तेरह का स्क्वायर होता है, यही आपकी अलग संख्या हो जाएगी इसमें से, ठीक है। चलिए उसके बाद में घड़ी से दो प्रश्न पूछे गए थे, इसमें एक आपका टाइमिंग सीधे कोण पूछा गया था और एक आपसे मिरर इमेज पूछी गई थी। कैलेंडर के दो प्रश्न पूछे गए हैं, एनालॉजी के तीन प्रश्न हैं, कोडिंग डिकोडिंग से बहुत प्रश्न बन रहे हैं, छह से सात प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग से बन रहे हैं, ठीक है।
उसके बाद में दो प्रश्न आपके डाइस से पूछे गए हैं आज, एक तो ओपन डाइस आया था और एक नॉर्मल डाइस आया था, ठीक है। इनइक्वलिटी के प्रश्न नहीं पूछे गए हैं इस शिफ्ट में। सो अभी तक इनइक्वलिटी के अच्छे खासे प्रश्न पूछे जा रहे थे पर इस शिफ्ट में नहीं पूछे गए। एक तो व्यापम का कुछ पता नहीं चल सकता भाई, कभी भी कुछ भी करवट बदल सकता है, ठीक है ना। यह है कि थोड़ा बहुत आइडिया आप लगा सकते हैं, इसलिए लगातार एग्जाम एनालिसिस देखते रहिए, ठीक है, उससे आपको फायदा होगा क्योंकि बहुत सारे प्रश्न रिपीट होते हैं। चलिए उसके बाद में नया टॉपिक जो आपका जुड़ा है शब्दों का क्रम संयोजन, ठीक है। तो शब्दों का क्रम संयोजन मतलब अल्फाबेट में आपको जो है क्रम संयोजित करना होता है। जैसे मान लीजिए ये दिया है ए बी सी, फिर दिया है बी सी डी, तो आपको क्रम में लगाना पड़ता है, पहले पर ये आएगा, दूसरे पर ये आएगा, तीसरे पर ये आएगा, ऐसा क्रम संयोजन वाले जो प्रश्न हैं, दो प्रश्न आपके क्रम संयोजन से पूछे गए हैं, ठीक है। मैथमेटिकल ऑपरेशन के दो प्रश्न डेली आ रहे हैं, प्लस को माइनस, माइनस को गुणा, गुणा को भाग वाला जो है, ठीक है। सिटिंग अरेंजमेंट को बाहर कर दिया, सिटिंग अरेंजमेंट का एक भी प्रश्न नहीं आया है। डायरेक्शन से दो प्रश्न आपके पूछे गए, एंगल वाले प्रश्न भी यहाँ पर बन रहे हैं, तो एंगल की प्रैक्टिस करके जाइएगा, ठीक है। आइदर और नाइदर नॉर से कोई प्रश्न नहीं है, यानी कि या तो यदि सो यदि तो से कोई प्रश्न नहीं है, ठीक है। उसके बाद मिसिंग लेटर के तीन से चार प्रश्न मिसिंग लेटर के देखने को मिल रहे हैं, बीच में जो आपकी संख्या गायब कर दी जाती है या लेटर गायब कर दिए जाते हैं, वहाँ से तीन चार प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। इसके ऊपर भी हम पहले वीडियो बना चुके हैं, आप सर्च कर लेना मिसिंग लेटर, एक ट्रिक बताई है, उस ट्रिक से आपसे सॉल्व कर सकते हैं। दो प्रश्न आपके रैंकिंग के हैं, बड़े छोटे वाले, मतलब ये इससे बड़ा है, ये उससे बड़ा है, तो बताइए सबसे बड़ा कौन सा है, ठीक है, ऐसे वाले, ठीक है। वाटर इमेज और मिरर इमेज, यहाँ से प्रश्न नहीं आ रहे हैं, हालांकि इसके जगह पर जो है आकृति वाले प्रश्न ऐड हो गए हैं कि अगली आकृति कौन सी होगी, अगली आकृति कौन सी होगी, ये वाले प्रश्न ऐड हो चुके हैं, दो तीन दो तीन प्रश्न वहाँ से बन रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में आज फिगर काउंटिंग की बात करते हैं तो एक आपसे वर्ग काउंटिंग पूछा था, एक में आपसे त्रिभुज पूछा था और एक में आपसे आयत पूछा गया था, ठीक है। सुबह वाला प्रश्न हमने बताया था, सुबह वाली शिफ्ट में आयत कैसा पूछा गया था उसका तो बिल्कुल प्रश्न हमको मिल गया था, छाप करके भेज दिया था भाई ने, इसमें जो है प्रश्न नहीं मिल पाए। सुबह वाली वीडियो जरूर देख कर जाना, ठीक है, जो आपका एग्जाम एनालिसिस वाली है। नंबर सीरीज के दो प्रश्न, अल्फाबेट सीरीज के तीन प्रश्न, वेन डायग्राम के भी दो प्रश्न आपके पूछे हैं, साथ ही साथ में कथन और कार्रवाई के दो प्रश्न बने जिनमें से एक हमको मिल गया था, जिसके बारे में ऊपर हमने आपको बता दिया है, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ लेते हैं भाई। अब चलते हैं सीधे ओवरऑल की बात करते हैं तो जीके जीएस से लगभग 26 प्रश्न पूछे गए हैं, जिनमें दो तीन प्रश्न आपके एमपी जीके के भी पूछे गए हैं। तो एमपी जीके की कल सुबह वीडियो आने वाली है, ठीक है। बाकी बात करते हैं साइंस की, तो लगभग 10 प्रश्न आपके साइंस के पूछे गए हैं, जिनमें पादप जगत और जंतु जगत के प्रश्नों की संख्या ज़्यादा है। एक आपका मतलब लगभग दो तीन दो तीन प्रश्न जो है आपके पर्यावरण और कृषि से भी पूछे जा रहे हैं, मिट्टी वगैरह से पूछे जा रहे हैं, तो मिट्टी वगैरह पर वीडियो हमने बना दी है, उसको आपको देख करके जाना है, ठीक है। मैथ के चौंतीस प्रश्न है और रीजनिंग के लगभग तीस प्रश्न आज पूछे गए हैं। अब आज के शिफ्ट के टॉप फाइव स्कोर की बात कर लेते हैं भाई। नंबर अब कम आने शुरू हो गए हैं, 79, 77, 75, 72 और 67, ये नंबर आज देखने को मिले हैं। इस शिफ्ट की कट ऑफ की बात करते हैं तो ये शिफ्ट का कट ऑफ आपका 70 से लेकर के 73 के बीच में, या 69 भी जो है 69, 68, 67 के आसपास जो लोग भी हैं उनके पास में चांस है कि आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, लेकिन इन लोगों को फिजिकल पे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो 67 से लेकर के आपका जो है सेवेंटी टू तक जो भी हैं इस इस उसमें जो जो भी आ रहे हैं इस लाइन में, वो लोग अपने फिजिकल की तैयारी बनाकर रखें, उनको फिजिकल के लिए जरूर बुलाया जाएगा। अब वो फिजिकल वाली बात हम बाद में आपको करेंगे, ठीक है ना। फिलहाल बात करते हैं सजेशन। तो अल्फाबेट आपको अच्छे से याद करके जाना है, वर्ल्ड हिस्ट्री वाली वीडियो देख जाना, पादप जगत वाली देख जाना और काउंटिंग ऑफ फिगर को अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइए। इकोनॉमिक्स अच्छे से देख लीजिए, करंट अफेयर देख कर जाइए, क्योंकि अवार्ड से करंट अफेयर से अवार्ड वाले प्रश्न जो हैं वो बन रहे हैं, ठीक है। तो करंट अफेयर को आपको देख करके जाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो है जो आपका क्रम संयोजन वाला है वो क्रम संयोजन वाले प्रश्न भी आपके आ रहे हैं, तो उसको भी आपको देख करके जाना है, ठीक है। बाकी हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको आपको ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। अभी हम पिछले तीन दिनों की पीडीएफ इस पर डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद ये हमारा स्टडी मटेरियल का चैनल है Success Junction Live, यहाँ पर आपको फ्री में स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं। साथ ही साथ में वो दोनों ऐप्स आपको यहीं पर मिल जाएंगे जिसमें आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। दस दस मिनट भी अगर आप देंगे तो आपकी कैलकुलेशन आपकी फास्ट हो जाएगी। आज नहीं तो अगर आपका एक आध दो दिन में एग्जाम है तो प्रैक्टिस कर लीजिए, अगर आपका लेट एग्जाम है तो आप वो दोनों ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम यहीं पर बता दें करना क्या है। तो आपको इस चैनल को सर्च करना है पहले टेलीग्राम पर, इसको ज्वाइन करना है। इसके ज्वाइन करने के बाद में लोगो पर क्लिक करना है, लोगो पर क्लिक करेंगे या नाम पर क्लिक कर देना, Success Junction Live पर क्लिक कर देना, तो आप डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में पहुंच जाएंगे। वो डॉक्यूमेंट सेक्शन पर क्लिक करके वहां पर सर्च करना बेस, बी ए एस ई, ये बेस सर्च करेंगे तो दोनों एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। दोनों को इंस्टॉल कर लेना और अपनी प्रैक्टिस कर लेना मैथ कैलकुलेशन की, ठीक है। चलिए भाई, वीडियो को लाइक कर दो भाई, शेयर कर दो अपने दोस्तों के पास में, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी दबा लेना, क्योंकि लगातार हम एग्जाम एनालिसिस करा रहे हैं। इसके बाद में फिजिकल की भी पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं, क्योंकि हमारे कुछ मित्र फिजिकल करते हैं भाई, आर्मी वाले बंदे हैं, वो तो फिजिकल उनका हाईफाई होता है। इसके अलावा फिजिकल अकेडमी में भी हम जाएंगे और वहाँ पर भी आपको लाइव दिखाएंगे कि किस तरह से बंदे फिजिकल कर रहे हैं और क्या क्या एक्सरसाइज वगैरह करनी चाहिए। ग्वालियर में है जो है आईपीसी है, इंडियन फिजिकल सेंटर, वहाँ पर गुरुजी जो हैं वो हमारे मित्र हैं, उनके पास में जाएंगे। और पोरसा में भी एक अकेडमी है, फौजी भाई वहाँ पर अकेडमी चलाते हैं, तो वहाँ पर भी जा करके आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिलहाल मिलते हैं कल सुबह। पहले एक वीडियो लाएंगे एमपीजी के की, उसके बाद में फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस। कल आपको तीन शिफ्ट में एग्जाम देखने को मिलने वाला है और तीनों शिफ्ट का रियल एग्जाम एनालिसिस आपको अपने चैनल Success Junction पर ही मिलने वाला है। भाई सबको बता दो जो फेक एनालिसिस देखते रहते हैं, चार पाँच, देखो बहुत से चैनल हैं वो चार पांच प्रश्न कराएंगे, लेकिन आपको चार पांच प्रश्न की डिटेल इतना ज़्यादा बता देंगे कि उनकी वीडियो लगभग आधे घंटे की हो जाती है। चार पांच प्रश्न में ही आपके आधे घंटे आप, आपका बर्बाद कर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। हम बीस मिनट के अंदर अंदर आपको सारी जानकारी मैथ, रीजनिंग, जीके, साइंस वाइंस सारा आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो मिलते हैं कल सुबह वाली वीडियो में, तब तक के लिए भाई नमस्कार, धन्यवाद। अभी भी लाइक नहीं किया, इतनी मेहनत की है भाई, लाइक कर देना, ठीक है, धन्यवाद।